आज Bihar daroga मुख्य परीक्षा का आयोग के द्वारा बहुत ही सफलतापूर्वक संचालन किया गया और इसमें किसी भी प्रकार का धांधली के बारे में चर्चा तो अभी तक नहीं आया है। उम्मीद है कि कोई धांधली नहीं हुआ है और कुछ क्वेश्चन वायरल हुए हैं जो कि ओरिजिनल हैं, जैसे कि देखिए आप देख रहे हैं हमारे सामने, जो कि एग्ज़ाम के बाद आया है, पहले नहीं आया है। हो सकता है कुछ बच्चे के पास पहले पहुँच गया हो या फिर ये जो है वो एग्ज़ाम के बाद वायरल किया गया हो, क्योंकि हर सेंटर पे जायमर लगा हुआ था, जिसके कारण किसी तरीका का नेटवर्क नहीं चल रहा था। और एग्ज़ाम कैसा गया और एग्ज़ाम सब लोग का कैसा गया, साथ ही साथ हम लोग इस बात पर भी चर्चा करेंगे अभी कि जो क्वेश्चन का पैटर्न था वो कैसा था और इसका कट ऑफ क्या जा सकता है। इससे लगभग सटीक ही कट ऑफ हम अभी आपको बताएँगे और जितने भी क्वेश्चन आए उसका बिल्कुल ही सही आंसर, शत प्रतिशत सही आंसर होगा। और टोटल सौ का सौ क्वेश्चन जो होगा वो सारा एग्ज़ाम को एग्ज़ाम वाला क्वेश्चन होगा, कोई गलत क्वेश्चन नहीं होगा, क्योंकि ओरिजिनल क्वेश्चन का पीडीएफ मेरे पास आ चुका है फेसबुक के माध्यम से। और जो इसका कट ऑफ होगा वो टॉपर्स के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे, जिस टॉपर का नॉर्मल सेट में एडुटेरिया का, प्लेटफॉर्म का, संदर्भ का, के बी सी नैनो में पचासी से नब्बे लाते थे, आखिर उनका एग्ज़ाम में क्या आया, क्या परफॉर्मेंस रहा, कहाँ वो गलती किए, इस संबंध में भी हम लोग चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि मेरा भी एग्ज़ाम था और एग्ज़ाम में कुछ लोग गलती किए हैं और मैक्सिमम लोग ये गलती कर दिए हैं कि जो भी गलत करने वाले उसमें से मैक्सिमम लोग जल्दी के कारण अकबकाहट में रोल नंबर वगैरह भरने में गलती कर दिए हैं। कुछ लोग इन्वेलप पर, इन्वेलप के ऊपर जो साइन करना था, रोल नंबर लिखना था, वो भी गलत कर दिए हैं। तो उनको लग रहा है कि ये कैंडिडेचर जो है वो आपका वो रद्द नहीं किया जाएगा, जबकि पिछली बार जो मेंस का रिजल्ट आया था उसको दे, देख लीजिएगा आप लोग, उसमें स्पष्ट कुछ कुछ लोग जो इन्वेलप पे रोल नंबर और साइन, रोल नंबर नहीं लिखे थे, साइन नहीं किए थे, उनका जो है पात्रता रद्द कर दी गई थी। तो उम्मीद है कि शायद इस बार भी ऐसा करे। खैर ये तो बात का चीज़ है। अब हम लोग बात करते हैं कि ये क्वेश्चन कैसा था। तो क्वेश्चन की बात करें तो थोड़ा सा मॉडरेट लेवल का था, जो आप लोग देखेंगे तो, तो समझेंगे कि कैसा था। और अगर बात करें कट ऑफ का तो इसका थोड़ा सा हम लोग लास्ट में चर्चा करेंगे, पहले हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं। जैसे देखिए पहला सवाल था, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का सही आंसर हो जाएगा आपका आठ मार्च को। यानी अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो मनाया जाता है वो आठ मार्च को मनाया जाता है। ठीक उसी प्रकार से आगे क्वेश्चन था कि नौजवान भारत की स्थापना किसने की थी? तो जो नौजवान भारत संघ की स्थापना किए थे वो किए थे भगत सिंह। ठीक है, ठीक उसी प्रकार से आगे सवाल था कि इसको जो है वरीयता क्रम में सजाना था, जिसका कि सही आंसर आपका हो जाएगा आ, इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सी, इसका सही आंसर है राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, ठीक उसके बाद प्रधानमंत्री और उसके बाद राज्यों के राज्यपाल अपने अपने राज्य में होते हैं और उसके बाद भूतपूर्व राष्ट्रपति। ये जो वरीयता क्रम है सी में, वो बिल्कुल ही सही सवाल है। तो ये तीसरा सवाल था। अब चौथा सवाल की ओर बढ़ते हैं हम लोग। कवक की कोशिका भित्ति का मुख्य अवयव क्या होता है? तो इसका आंसर काइटिन होगा। नेक्स्ट सवाल था कि एक समबहुभुज का आंतरिक कोण उसके बाह्य कोण से चार गुना है तो बहुभुज की कितनी भुजाएँ हैं? तो इसको फार्मूला होता है, उस पर हम लोग बैठा देंगे तो आंसर आ जाएगा। जैसे कि आंतरिक कोण बराबर आपका होता है किसी भी बहुभुज का आंतरिक कोण एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी और उसको डिवाइड कर देंगे एन से। और वही बात की जाए बाह्य कोण का तो इसका फार्मूला होता है थ्री सिक्सटी बाई एन, है ना, इसका होता है थ्री सिक्सटी बाई एन। तो इस पर अगर हम लोग बनाएँगे तो बन जाएगा। आगे था अगला सवाल कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में वह राज्य जहाँ न्यूनतम जनसंख्या घनत्व दर्ज दर्ज किया गया है तो वो है अरुणाचल प्रदेश, जो कि बी में ऑप्शन है, और इसमें जो है मात्र सत्रह है, एक वर्ग किलोमीटर में सत्रह व्यक्ति निवास करते हैं। नेक्स्ट है कि पॉलिश व पॉलिशदार पाषाण उपकरण जो है वो किस युग की विशेषता है? तो इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है, या तो मध्य पाषाण इसका आंसर होगा या तो नौ पाषाण, क्योंकि आरंभिक अवस्था में जो है भीमबेटका में इसका कुछ साक्ष्य मिला है, लेकिन कुछ लोग, कुछ इतिहासकार का मानना है कि जो पॉलिशदार पाषाण उपकरण थे वो मुख्यतः नौ पाषाण काल में की विशेषता थी। अगला सवाल था आठवां, राज्य विधान परिषद के संबंध में क्या गलत है, यानी सत्य नहीं है, तो इसका आंसर सी होगा, क्योंकि न्यूनतम सदस्य संख्या साठ नहीं, जबकि इसमें जो होता है न्यूनतम सदस्य संख्या वो चालीस होता है। नौवां सवाल था कि शिवाजी से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं का सही क्रम क्या है, तो इसका आपका देखिए राज्याभिषेक की बात की जाए, राज्याभिषेक आपका हो गया था सोलह सौ चौहत्तर में। अगर सूरत की पहली लूट कहें तो सोलह सौ चौंसठ में हुआ था पहली लूट, और दूसरी लूट हुआ था सोलह सौ सत्तर में। कर्नाटक पर ये आक्रमण किए थे छिहत्तर में, और पुरंदर दुर्ग पर जो विजय हुआ था छियासठ में। तो इस इस तरीक़ा से जो इसका सही आंसर होगा, सबसे पहले सूरत की लूट मार हो जाएगा वो आपका चौंसठ में, तो यानी दो, उसके बाद चार, यानी कि उसके बाद एक, उसके बाद तीन, यानी कि सही आंसर सी हो जाएगा। अगला सवाल था, एक मैथ था जो आप लोग देख सकते हैं, इसका सही आंसर 200 मीटर है, 200 मीटर यानी कि ए ऑप्शन। उसी तरीके से एक सवाल था, कौन सा प्रत्यक्ष लोकतंत्र का साधन नहीं है, इसके कुछ लोग कह रहे हैं कि इसका आंसर आपका प्रत्यावर्तन यानी रिकॉल होगा, जबकि कुछ लोग का मानना है कि जो डी ऑप्शन है जैरीमैंडरिंग वो होगा, बट हम कंफर्म नहीं है, इसे देखना होगा।
नेक्स्ट था, एक रीजनिंग था, एक महिला की तरफ इशारा करते हुए विजय ने कहा, वह मेरे ससुर की पत्नी की इकलौती पुत्री है, उस महिला का विजय से क्या रिश्ता है? तो इसका सही आंसर पत्नी आ रहा था, जो कि डी डी में आंसर है। भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में शीतकालीन वर्षा मुख्य रूप से निम्नलिखित कारण से होती है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा पश्चिमी विक्षोभ। अगला सवाल एक रीजनिंग था, देखिए आठ है तो बारह कर रहा था, इसका सही आंसर जो था वो साढ़े बाईस था डी में। नेक्स्ट सवाल था कि यदि एक्स का एक चौथाई छः से पंद्रह अधिक है, छः से पाँच अधिक है, तब वो एक्स का मान क्या होगा? तो इसका सही आंसर चौवालीस यानी कि बी में ऑप्शन है। नेक्स्ट सवाल था कि कौन सा पृथ्वी के घूर्णन का प्रभाव नहीं है, है ना? तो इसका आंसर ऋतु परिवर्तन हो जाएगा क्योंकि ये परिक्रमण का है, तो इसका आंसर डी जो है वो ऋतु परिवर्तन वो सही आंसर है। अगला सवाल है, आपातकाल के दौरान कौन सा मौलिक अधिकार जो है वो निलंबित नहीं रहता है? तो वो अनुच्छेद बीस और इक्कीस निलंबित नहीं होता है, यानी कि ए आंसर इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल था, भारत की संविधान की निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूची द्वारा स्वशासी जिला परिषद का स्थापना का प्रावधान किया गया? तो इसका सही आंसर छठी अनुसूची होगा, जो कि बी में ऑप्शन था। नेक्स्ट सवाल था, एफ्लाविस का उत्पादन होता है, तो इसका जो उत्पादन होता है वो कवक द्वारा होता है, जो कि डी आंसर इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल था, राज्यसभा के सदस्यों के चुनाव की प्रक्रिया की जाती है, है ना, जो की जाती है वो कहाँ से ग्रहण की गई है? तो इसका आंसर बी आपका सही हो जाएगा, दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट सवाल था कि प्यूनिक युद्ध जो हुआ था वो किसके किसके बीच हुआ था? तो इसका बी आंसर सही हो जाएगा, रोम और कार्थेज के बीच। अगला सवाल था बाईसवें नंबर कि अनुवांशिक विकार जिसमें केंद्रक में सैंतालीस क्रोमोसोम हो जाते हैं उसको क्या बोलते हैं? तो सैंतालीस क्रोमोसोम जो हो जाते हैं उसको डाउन सिंड्रोम बोलते हैं, जो कि सी में है, जो कि सही आंसर है। नेक्स्ट सवाल था कि निम्नलिखित में से कौन सा मुख्यमंत्री के संबंध में सही नहीं है? तो इसका आंसर डी होगा, वह राज्य राज्य मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष नहीं होता है, राज्य मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष एक न्यायाधीश होते हैं। नेक्स्ट सवाल था, पीएन बंध संबंधित कुछ क्वेश्चन था, है ना, तो इसका आंसर शायद बढ़ती है होगा या अप, अपवर्तित रहती है होगा, कंफर्म नहीं है, इसको आप लोग देख लीजिएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट था कि जो टॉबिन टैक्स है वो किस पे लगाया जाता है? तो इसका आंसर होगा करेंसी के लेन देन पर लगाया जाता है टॉबिन टैक्स, ये हाल ही में चर्चा में था। मुगल दरबार में प्रमुख चित्रकार कौन था जिसके नेतृत्व में अकबर ने चित्रकला का एक पृथक विभाग स्थापित किया? तो अब्दुल समद ए इसका सही आंसर हो जाएगा। एक शर्ट को तेरह सौ तिरपन के बजाय चौदह सौ पच्चीस में बेचने पर आठ प्रतिशत ज़्यादा प्राप्त होती है, तो शर्ट की लागत मूल्य क्या होगा? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, जो कि नौ सौ है। नेक्स्ट सवाल था, कृषि का काटो और जलाओ प्रतिरूप भारत के किस प्रदेश में प्रचलित है? तो इसका आंसर हो जाएगा उत्तर पूर्वी राज्य प्रदेश, यानी कि डी, उत्तर पूर्वी राज्य प्रदेश। अगला सवाल था उनतीस नंबर, भारत में इस्पात उद्योग को निम्नलिखित में से किसके आयात की उपेक्षा की जाती है? तो देखिए इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो बी हो जाएगा, रॉक फॉस्फेट का। ठीक है, नेक्स्ट सवाल था, इनमें से कौन सा प्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है? तो वस्तुओं और सेवाओं पर कर है जो कि नहीं है होगा। जीएसटी जीएसटी जो है वो एक अप्रत्यक्ष कर है। अगला सवाल था कि संस्कृति और शिक्षा का अधिकार वर्णित है, तो ये जो है वो अनुच्छेद उनतीस और तीस में वर्णित है, यानी कि इसका सही आंसर बी हो जाएगा। अगला सवाल था, रैयतवाड़ी बंदोबस्त आरंभ किसने किया? तो आरंभ की अगर बात किया जाएगा तो टॉमस मुनरो, जो कि बी ऑप्शन है वो सही है। पश्चिम बंगाल में होने वाली मानसून वर्षा को क्या कहते हैं? जिसको काल बैशाखी कहते हैं, जो कि डी में ऑप्शन है सही आंसर। एक रीजनिंग था, यहाँ तीन का स्क्वायर नौ, नौ का स्क्वायर इक्यासी, इक्यासी का स्क्वायर पैंसठ सौ इकसठ, यानी कि इसका आंसर ए नाइन सही हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल था, भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में हुए विवाद का निर्णय कौन करता है? तो इसका सही आंसर बी होगा, सर्वोच्च न्यायालय। अगला सवाल है, भोपाल गैस दुर्घटना में विषाक्त गैस जिसका रिसाव हुआ था वो कौन सा गैस था? तो सी इसका सही आंसर होगा, मिथाइल आई आइसोसाइनाइड, जो कि घटना तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को होगा। एक ये मैथ था, तो इसको थोड़ा सा देखिए, ये मैथ है, ये मैथ का इसका जो आंसर होगा ए होगा, कोण ए पी क्यू बराबर टू इंटू कोण ए पी आर। अगला सवाल था, कल से एक दिन पहले शनिवार था तो अगला मंगलवार कब होगा? ये कैलेंडर से संबंधित एक रीजनिंग था जो जिसका आंसर बी होगा, आने वाला कल। दक्षिण पूर्व एशिया के वृद्धि त्रिकोण से सम्मिलित है, तो त्रिकोण की अगर बात करेगा तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा, सिंगापुर, मलेशिया और इंडोनेशिया। निर्विरोध निर्वाचित होने वाले भारत के भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन है? तो नीलम संजीव रेड्डी, यानी कि डी सही आंसर है। कौन सा हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है? तो प्रोट्रियम है, ड्यूटेरियम है, ट्राइटियम है, यानी इट्रियम जो है वो डी में ऑप्शन है, ये गलत है, ये नहीं होता, यानी इसका सही आंसर डी हो जाएगा। भारत में बाजार नियंत्रण प्रणाली किस सुल्तान द्वारा लागू की गई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, यानी ए। तैंतालीस नंबर सवाल है, अकबर के पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ ईस्वी में चित्तौड़ पर चित्तौड़ पर आक्रमण के समय मेवाड़ का शासक कौन था? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, राणा उदय सिंह। चौवालीस नंबर सवाल है, पटाखों से निकलने वाले हरी ज्वाला निम्न के कारण उत्पन्न होती है, तो बेरियम के कारण उत्पन्न होती है, यानी डी सही आंसर होगा। लोकसभा में प्रथम विपक्ष के नेता राम सुभग सिंह थे, यानी कि सी सही आंसर है। ग्लूकोज के एक अणु एंजाइम उत्प्रेरित श्रृंखलाओं की अभिक्रियाओं द्वारा पायरुविक अम्ल के दो अणुओं में टूट जाता है, इस प्रक्रिया को क्रेब्स चक्र कहा जाता है, यानी कि ऑप्शन बी सही आंसर होगा। गारो खासी जयंतिया पहाड़ियाँ किस राज्य में मिलती है? तो मेघालय में, यानी कि बी सही आंसर हो जाएगा। डेविस कप का संबंध टेनिस से है, सी सही आंसर है। अगला सवाल था कि कौन सा सही नहीं है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा, मंझगांव डॉक लिमिटेड गोवा में नहीं मुंबई में है। राज्यसभा साधारण विधेयक को अधिकतम लंबित कर सकता है तो छः माह के लिए, यानी सी सही आंसर हो जाएगा।
दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात चार है, यदि उनका एलसीएम 240 है तो बड़ी संख्या क्या होगी? तो इसका आंसर बी अस्सी सही होगा। राष्ट्रपति के द्वारा किसी अपराध में दंड को कुछ समय के लिए निलंबन करना प्रविलंबन कहलाता है, यानी डी सही आंसर होगा। भारतीय राज्यों का आज़ादी के बाद पुनर्गठन मुख्यतः जिस आधार पर किया गया था तो ए आंसर सही होगा, भाषाई आधार पर। चौवन नंबर सवाल है संपादक और समाचार पत्र के बारे में, तो राजा राम मोहन राय संवाद कौमुदी बिल्कुल सही है, सोम प्रकाश ईश्वर चंद्र विद्यासागर सही है, अमृत बाजार पत्रिका मोतीलाल घोष सही है। इसका आंसर आपका हो जाएगा D Annie Besant servant of India. एक मैथ था पचपन नंबर कि एक सबसे छोटी संख्या जिससे एक सौ सैंतालीस को गुना करने पर एक पूर्ण वर्ग बन जाए वह है, तो इसका आंसर तीन होगा। कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं है? तो पैथिक लॉरेंस है, स्टेफोर्ड क्रिप्स है, अलेक्जेंडर है, विलियम वर्ड नहीं, यानी कि ए आंसर हो जाएगा। भ्रूण और गर्भाशय के बीच संवहनी संपर्क बनाने वाली संरचना को क्या कहते हैं? तो प्लेसेंटा, इसका आंसर सही होना चाहिए। हालाँकि कुछ लोगों का कहना है कि ए और बी दोनों सही होगा, तो कन्फ्यूज़न है, थोड़ा सा देख लीजिएगा आप लोग। मिनी माता रोग जो हुआ है वो किसके सेवन से होता है? तो मरकरी के सेवन से होता है। एक सिद्धांत है, प्रेरित विद्युत वाहक बल का परिमाण चुंबकीय फ्लक्स में समय के साथ होने वाले परिवर्तन की दर के बराबर होता है, यह कथन किसका है? तो इसका आंसर डी हो जाएगा, स्थिर चुंबकत्व के गाउस के नियम का। एक अगला साठ नंबर सवाल मैथ है, यदि दो मेज़ों तथा तीन कुर्सी कुर्सियों का एक साथ मूल्य दो हज़ार जबकि तीन मेज़ों तथा दो कुर्सियों का मूल्य पच्चीस सौ है तो चार कुर्सियों का मूल्य क्या होगा? सही आंसर आठ सौ यानी सी है। भारत में तटीय सीमा वाले राज्यों की संख्या क्या है? तो नौ है यानी सी। पातशाहनामा के रचयिता कौन है? तो इसका आंसर सी हो जाएगा, अब्दुल हमीद लाहौरी। अगला सवाल था, कौन सी नदी ज्वारा नद मुख यानी एस्चुअरी का निर्माण करती है? तो इसका आंसर ताप्ती हो जाएगा, क्योंकि नर्मदा और ताप्ती एस्चुअरी का निर्माण करती है। अगला सवाल था, गांधी सागर बाँध किस नदी पर है? तो यह चंबल नदी पर है। एक रीजनिंग था, ठीक है, वो नहीं दिख रहा है। एक क्वेश्चन था कि यदि एक फांसे को फेंका जाता है, दो पासे को एक साथ फेंका जाता है तो उस पर आठ नहीं आने की संभावना क्या है? तो इसका आंसर इकतीस बटा छत्तीस हो जाएगा। अगला सवाल था, राज्यों में से किस एक में कीबुल लमजाओ राष्ट्रीय उद्यान है? तो यह मणिपुर में है, सी आंसर सही है। किस गवर्नर जनरल का नाम व्यपगत का सिद्धांत के साथ जुड़ा हुआ है? तो ये जो सिद्धांत जुड़ा हुआ है ये आपका डलहौजी के साथ जुड़ा हुआ है। निम्नलिखित में से भारत में सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं? तो इसका ए आंसर सही हो जाएगा, असम के साथ। एक मनुष्य का रक्तचाप जो होता है वो एक सौ बीस बाई अस्सी एम एम एच जी होता है, तो इसका आंसर डी सही हो जाएगा। इकहत्तर नंबर सवाल है, सुंदरवन पाए जा, जाने जाते हैं, तो सुंदरवन को ही मैंग्रोव वन कहा जाता है, यानी ए सही आंसर है। यॉर्कर शब्द का प्रयोग किया जाता है तो क्रिकेट में किया जाता है। भारत का कौन सा राज्य नौका दौड़ के लिए प्रसिद्ध है? ए यानी कि केरल से। एक ये चौहत्तर नंबर था, न्यूमेरिकल था, तो इसका सही आंसर ए है, देख ले, शायद ए है, कुछ लोग कह रहे हैं कि बी होगा, लेकिन शायद सही आंसर ए ही होना चाहिए। भारत का वह राज्य जहाँ विश्व का थोरियम का विशाल भंडार है तो केरल में है, ए सही आंसर है। आगे है, कंबोडिया जो है किस भौगोलिक क्षेत्र में स्थित है तो ये दक्षिण पूर्व एशिया में है, ए सही आंसर है। आत्मीय सभा की स्थापना राजा राम मोहन राय ने किया था, सी सही आंसर है। न्यूक्लियस के बाहर डीएनए मिलता है तो माइटोकॉन्ड्रिया में मिलता है, डी सही आंसर है। कौन सा कथन सत्य है तो देखिए मैथ से संबंधित था तो इसका जो डी ऑप्शन था वो सही था। दो सम संख्याओं का गुणन यानी गुणज हमेशा सम संख्या होता है। नेक्स्ट था, किसने अश्वमेध यज्ञ संपादित किया तो समुद्रगुप्त ने, बी सही आंसर है। गोलन और बेलन शंकु से संबंधित क्षेत्रफल से संबंधित सवाल था, इसका सही आंसर ए एक अनुपात एक अनुपात एक है। नदियों में से कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती है तो ताप्ती डेल्टा नहीं बनाती है। एक ही सवाल को दो तरीका से पूछा गया है, एक रीजनिंग है, ठीक है, इसका आंसर देख लीजिएगा आप लोग, नॉर्मल था, वी डब्ल्यू ए सी दो दो करके इस तरीके से बढ़ रहा था। विक्रम संवत, देखिए ये जो सवाल है जो बड़ा ही पेचीदा है, फंसा दिया गया है। अगर विक्रम संवत की बात किया जाए तो विक्रमादित्य ने व्यक्ति ने चलाया था, और वो विक्रमादित्य नहीं जो आपको, आपको लग रहा होगा कि चंद्रगुप्त द्वितीय होगा, वो गलत आंसर है, वो अलग विक्रमादित्य थे, वो उन्होंने चलाया था। और विक्रम संवत अंठावन ईसा पूर्व के आसपास चला है, जबकि गुप्त वंश तीन सौ के आसपास है, तो ये कहीं से मैच नहीं करता है। लेकिन अगर गुप्त संवत की बात किया जाए, गुप्त संवत की जो कि चंद्रगुप्त प्रथम के द्वारा चलाया गया था, तो हो सकता है आयोग डी को आंसर माने, अन्यथा वो हो सकता है क्वेश्चन को रद्द भी कर सकता है। ये थोड़ा सा विवादित रहा। अगला सवाल था कि कौन सा खाने का नमक, तो N A C L sodium chloride यानी डी सही हो जाएगा, ये मैथ था, तो इसका आंसर आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट है, उपयुक्त आवृत्ति का प्रकाश जब किसी धातु पृष्ठ पर डाला जाता है तो इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका प्रकाश विद्युत उत्सर्जन यानी कि सी हो जाएगा। एक मैथ था ये, तो इसका आंसर सी है, एक्स बराबर माइनस ए। इस तरीके से अगला सवाल था, कौन प्रधानमंत्री बनने से पहले मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा गुलजारी लाल नंदा डी। नब्बे नंबर सवाल था, कौन सा वर्ग फ्रांस के तृतीय स्टेट का हिस्सा नहीं है था, तो इसका आंसर सी पादरी हो जाएगा। कनिष्क की राजधानी कौन सी थी, तो पुरुषपुर यानी ए सही आंसर। अंग्रेजी शब्दकोश के तीसरे स्थान पर क्या आएगा, तो डी जो है स्पाइनेट वो सही आंसर है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय जिनेवा में है, ए। दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक घट जाता है, यानी कि इसका आंसर ए होगा। एक रीजनिंग था तो इसका आंसर बी आता था चार। इस तरीके से एक मैथ है, इसका आंसर ए या सी में से कोई होगा, बट कंफर्म नहीं है।
अगला सवाल है संतानवे जो कि ब्याज से संबंधित है, इसका आंसर पाँच हज़ार होगा डी। ठीक उसी प्रकार से कौन परिमेय संख्या तो सी होगा रूट टू का होल स्क्वायर। और चार बजकर साढ़े तीन मिनट का समय दिखाती है। यदि मिनट की सुई पश्चिम दिशा दिखाती है तब घंटे की सुई क्या होगी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका दक्षिण पश्चिम आ रहा था डी। और अगला सवाल है, शिक्षित व्यक्तियों का विकासशील देशों से विकसित देशों की ओर पलायन करना क्या कहलाता है? तो प्रतिभा पलायन यानी कि ए सही आंसर है। इस तरीके से हम लोग टोटल सौ क्वेश्चन देख लिए हैं तो किसी तरीके से हम लोग के पास पहुँचा है और बिल्कुल ही सही है क्योंकि हमने भी एग्ज़ाम दिया था तो ये क्वेश्चन बिल्कुल ही सही है। एग्ज़ाम में देखिए जो बच्चे हमारे साथ या फिर जो टॉपर स्टूडेंट है जिनका कि और भी सेट में नब्बे आता था, वो इसमें अस्सी से बेरासी के बीच में स्कोर कर, कर करके आए हैं। और क्वेश्चन चूँकि वायरल नहीं हुआ है, क्वेश्चन बाहर नहीं निकला है, क्वेश्चन बाहर निकला भी है तो एग्ज़ाम के बाद निकला है, तो इसलिए जो कट ऑफ जाने का संभावना है वो अगर बात किया जाए जनरल की, तो जनरल का कट ऑफ जो आपका जाएगा वो बहत्तर से चौहत्तर परसेंट के बीच जा सकता है। हम परसेंटेज की बात कर रहे हैं, बहत्तर से चौहत्तर जा सकता है। अगर ओबीसी की बात किया जाए तो छियासठ से लेके बहत्तर के अंडर ही होना चाहिए बीसी कैटेगरी। अगर ईबीसी की बात किया जाए तो अड़सठ, ईबीसी की अगर बात किया जाए तो थोड़ा सा और कम होगा, इसको मान लीजिए पैंसठ से सत्तर हो सकता है। वहीं अगर एससी की बात किया जाए तो साठ से पैंसठ के बीच में हो सकता है। और एसटी की बात किया जाए तो वो पैंसठ या छियासठ के बीच हो सकता है। अगर महिला कैटेगरी में बात करें हम लोग तो महिला कैटेगरी में जनरल का बात कर लें तो इसका कट ऑफ जो है वो अगर परसेंटेज में बात किया जाए तो बावन से पचपन परसेंट के बीच में हो सकता है। वहीं अगर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की बात किया जाए महिला में तो उसका जो कट ऑफ है वो चालीस से बयालीस परसेंट के बीच में हो सकता है। इसी तरीक़ा से अगर एस सी महिला की बात करें तो वो पैंतीस से चालीस परसेंट होगा, जबकि एस टी का चालीस से बयालीस के ही बीच रहने का संभावना है। तो ये कट ऑफ था जो कि हमारी संभावना है कि यही कट ऑफ हो। लेकिन देखिए अब क्या होता है, आयोग दस से पंद्रह दिन के बीच में रिजल्ट जारी कर देगा। जिसको भी लगता है कि जो हमने आपको कट ऑफ बताया उसके आसपास हैं तो बिल्कुल ही दौड़ना शुरू कर दीजिए, क्योंकि दौड़ भी जल्द ले सकता है। ऐसी उम्मीद जताया जा रहा है कि तीस जनवरी के बाद, चूँकि तीस जनवरी को बिहार पुलिस का एग्ज़ाम है, सॉरी बिहार पुलिस का दौड़ चल रहा है तीस जनवरी तक, इसीलिए उसके बाद फरवरी में स्टार्ट करें। बट देखिए आयोग क्या करता है, लेकिन रिजल्ट दस से पंद्रह दिन के बीच में आ जाएगा। हमने आपको यथासंभव सही आंसर देने का प्रयास किया है। क्वेश्चन तो बिल्कुल ही सही है, तो कुछ क्वेश्चन गलत आंसर हो सकता है और दो तीन क्वेश्चन हमने नहीं आंसर बताया तो उसको आप लोग अपने स्तर से देख लीजिएगा। धन्यवाद।